हेलो बच्चों, आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज हम क्या शुरू कर रहे हैं? Geometry का क्लास 10th का फर्स्ट एक्सरसाइज practice set 1.1। अगर आपने मेरा बेसिक लेक्चर देखा होगा तो ये 1.1 के लिए बस एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला आना चाहिए, बाकी कुछ नहीं बच्चों। तो अगर देखा होगा तो अच्छी बात है, ना देखा होगा तो मैं कुछ कंसेप्ट बता देता हूँ जो कि इसकी बेसिस पे जो सॉल्व होंगे। एरिया ऑफ ट्राई मतलब कि ratio of areas of two triangle. First क्या है जो बेसिक थोड़ा है इसके लिए, एक्सरसाइज के लिए, area of triangle. Area of triangle का फॉर्मूला क्या है बच्चों? Half into base into height. Area of triangle मतलब क्या होता है बच्चों? Half into base into height, ये फॉर्मूला है। अगर एक ट्रायंगल लेता हूं, ट्रायंगल का नाम क्या है? ए बी सी, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉन किया हूं, ये पॉइंट का नाम दे दिया डी। अब half into base into height क्या हो जाएगा बच्चों? ये हाफ एज इट इज रहेगा। बेस की वैल्यू पे क्या डालेंगे? अगर मुझे क्या निकालना रहेगा? Area of triangle A B C. अगर मुझे क्या निकालना रहेगा? Area of triangle A B C निकालना रहेगा। Area of triangle A B C निकालना रहेगा तो हाफ, ये बेस, बेस का मतलब क्या? अगर ये ट्रायंगल को ध्यान से देखो बच्चों, इसका बेस ये है, बेस मतलब नीचे की साइड, बेस मतलब नीचे की साइड। लेकिन हर एक डायग्राम में बेस का मतलब नीचे की साइड नहीं होती, लेकिन मैं आपको समझना पड़ता है जिसपे परपेंडिकुलर हो वे बेस होता है, जिसपे परपेंडिकुलर हो वे बेस होता है। जैसे कि ये जो <clears throat> लाइन ए डी है जो कि परपेंडिकुलर है साइड बी सी पर, तो ये आपका बेस हो जाएगा। बेस का मतलब नीचे का पार्ट, कई बार लिया जाता है कि बेस का मीन्स नीचे का पार्ट, ये ट्रायंगल के नीचे का पार्ट। तो ये बेस क्या हो जाएगा इसका? बी सी हो जाएगा। हाइट का मतलब क्या होता है बच्चों? एक वर्टेक्स से, मतलब एक जो उसका अपर को एक ट्रायंगल के जो उसके एकदम हाईएस्ट पॉइंट से लेकर और जो लोवेस्ट का बेस है, बेस है उससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस को बोला जाता है हाइट। अब ये पॉइंट से और ये लाइन से, मतलब ये बेस से कितना डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस को बोला जाता है हाइट। तो इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है? ए डी है। क्या है बच्चों? ए डी है। ये हो गया। ये क्या निकालने के लिए हो गया बच्चों? Area of triangle. Area of triangle का फॉर्मूला क्या है? Half into base into height. Half as it is. अगर एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी निकाल रहा हूं तो एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी क्या हो जाएगा? Half into BC. BC का मतलब ये बेस हो जाएगा। एडी क्या है इस ट्रायंगल में? हाइट है बच्चों। अब इस <clears throat> ये वाले चैप्टर में, मतलब ये वाले एक्सरसाइज में एक और फॉर्मूला लगा है बच्चों कि ratio of areas of two triangle.
Ratio of areas of two triangle. ये ट्रायंगल एबीसी हो गया, और फिर ट्रायंगल एबीसी ना पकड़ो, ये एक ट्रायंगल एबीसी है और ये एक ट्रायंगल पी क्यू आर है। इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है ये, जिसको हमने नाम दे दिया एस। अब मुझे क्या निकालना है, ये दोनों का रेशियो निकालना है, ratio of areas of two triangle. इसका क्या निकलेगा बच्चों, area of triangle A B C upon area of triangle P Q R. इसका क्या निकाल रहा हूँ बच्चों, रेशियो निकाल रहा हूँ। तो area of triangle A B C upon area of triangle P Q R क्या हो जाएगा, area of triangle A B C, A B C क्या है, half into B C into A D है। क्या है, half into B C into A D है, upon area of second triangle. Area of second triangle क्या है, एरिया मतलब कि एरिया ऑफ सेकेंड ट्रायंगल क्या है मेरा, P Q R. P Q R का सेम फॉर्मूला रहेगा, सेम फॉर्मूला रहेगा, हाफ रहेगा into base P Q R का ये ट्रायंगल का बेस ये रहेगा क्यू आर, सब्सटीट्यूट कर दो, इंटू हाइट, हाइट क्या है, पी एस है। तो अगर देखोगे हाफ ऊपर भी है हाफ नीचे भी है, न्यूमरेटर में भी जो सेम चीज होते हैं अगर वह डिनोमिनेटर में होते हैं तो वह क्या हो जाता है आपस में कैंसल। अगर ये कैंसल हो जाएगा तो ये बचेगा क्या, B C multiply by A D upon Q R multiply by P S. Means क्या, हर एक ट्रायंगल में यही नाम तो नहीं दिए रहेंगे, A B C P Q R, अलग अलग ट्रायंगल लेंगे, अलग अलग नेमिंग रहेगा, अलग अलग साइड से नेमिंग रहेगा। तो B C into A D upon Q R into P S, ये क्या होगा, ratio of areas of two triangle हो गया। पहला ट्रायंगल क्या है, ए बी सी है, सेकेंड ट्रायंगल क्या है, पी क्यू आर। अगर इसको रेफरेंस वन देता हूँ, अगर ये मेरा फर्स्ट ट्रायंगल है और ये मेरा सेकेंड ट्रायंगल है, तो अगर बी सी को ध्यान से देखोगे बी सी क्या है, बेस है, किसका, पहले ट्रायंगल का। पहले ट्रायंगल का क्या है, बी सी बेस है। तो बेस को मैं क्या डिनोट किया, बेस को मैं क्या डिनोट कर सकता हूँ, बी डिनोट कर सकता हूँ, बेस को स्मॉल बी। और पहला ट्रायंगल है तो वन रिप्रेजेंट किया, बी वन मतलब बी सी हो गया, बेस ऑफ फर्स्ट ट्रायंगल। और ये ए डी क्या है, ए डी हाइट है, हाइट को किससे डिनोट कर देता हूं मैं, एच से। किससे डिनोट कर देता हूं, एच से। और ये one, one is reference for first triangle, height of first triangle upon ये क्यू आर क्या है? क्यू आर क्या है? Base of second triangle. Q R क्या है? Base of second triangle. तो क्यू आर बेस है, बेस को मैंने कैसे बताया कि बेस को रिप्रेजेंट किया जाता है बी से, और सेकेंड ट्रायंगल है तो यहाँ टू इंटू पी एस है, ये पी एस है, क्या है? हाइट है, हाइट को डिनोट किया जाता है एच से, और ये कौन सा ट्रायंगल है? सेकेंड ट्रायंगल है। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा। फॉर्मूला क्या हो जाएगा? ये ए वन ले लेता हूँ, ये ए टू ले लेता हूँ। मतलब क्या बच्चों, ratio of area of two triangle. ये एरिया किसका है? ट्रायंगल नंबर वन। ये एरिया किसका है? Triangle number two. Ratio, ratio of area of two triangle का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Is equals to base of first triangle multiply by height of first triangle upon base of second triangle multiply by height of second triangle. इसमें भी कुछ कंडीशन होते हैं, ये फॉर्मूले में दो कंडीशन अप्लाई होते हैं बच्चों, दो कंडीशन होते हैं इसमें इसको सॉल्व करते समय। अब ए, अब दोनों जो एरिया है, मतलब दोनों जो ट्रायंगल है, अगर ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल पी क्यू आर है बच्चों, ये जो बी सी है और ये जो क्यू आर है, अगर क्वेश्चन में कभी दे दिया है कि बच्चों ये जो बी सी और ये क्यू आर सेम है, मतलब क्या बेस सेम है। फर्स्ट क्या है, इफ बेस आर इक्वल, अगर बेस इक्वल होगा तो क्या करेंगे, इफ बेस आर इक्वल तो A one upon A two is equals to B one multiply by H one upon B one multiply by H two. आप देखो मैंने यहाँ पे भी बी वन लिख दिया, मैंने क्या बोला, if base are equal, base are equal का मतलब होता है जो बी वन होगा वे is equals to B two होगा। अगर बी वन फाइव सेंटीमीटर है तो बी टू भी फाइव सेंटीमीटर होगा। अगर बी वन टेन सेंटीमीटर है तो बी टू भी कितना हो जाएगा, टेन सेंटीमीटर। मतलब क्या है, अगर कोई दो ट्रायंगल है, दोनों ट्रायंगल का क्या सेम है, बेस सेम है। अगर बेस सेम है तो बेस सेम है मतलब ऊपर भी अगर टेन लिखूंगा और नीचे भी अगर टेन लिख दूंगा, मतलब क्या ऊपर और नीचे सेम चीज है। तो मैंने बताया था अगर न्यूमरेटर में भी सेम होता है, डिनोमिनेटर में भी सेम होता है, आपस में क्या होते हैं, कैंसल, मतलब बेस और बेस क्या हो जाएगा, कैंसल हो जाएगा। तो एरिया क्या निकल जाएगा मेरे यहाँ, ratio of area of two triangle with equal bases क्या निकल जाएगा मेरा, H one upon H two, मतलब height of first triangle divide by height of second triangle. ये कब होगा, if two triangles having equal base, if two triangles having equal base. अब अगर इक्वल ना होके इसका अभी ये दो ट्रायंगल का हाइट इक्वल हो जाएगा, किसका, ए वन और ए टू का, मतलब ये ट्रायंगल ए बी सी है, ये ट्रायंगल पी क्यू आर है। इसमें बोल दिया A D is equals to P S है, मतलब height of first triangle is equals to height of second triangle होगा। तो क्या करेंगे, height of first triangle is equals to height of second triangle, ये सेकंड कंडीशन है। सेकंड कंडीशन क्या है, if height, if heights are equal, अगर हाइट इक्वल रहेगा तो क्या करेंगे, हाइट इक्वल रहेगा तो बच्चों ए वन मतलब area of first triangle divide by area of second triangle, ये B one as it is, ये B two as it is, multiply by H one, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई बाय एच टू। लेकिन ये है क्या, ये है क्या, मैंने यहाँ क्या लिखा हूँ, इफ हाइट्स आर इक्वल, अगर हाइट्स इक्वल होते मतलब H one is equals to H two होता है, अगर H one is equal to H two होता है, अगर एच वन की वैल्यू फाइव सेंटीमीटर लूंगा तो एच टू की वैल्यू भी फाइव सेंटीमीटर होगा बच्चों। अगर एच वन की वैल्यू फाइव सेंटीमीटर लूंगा तो एच टू की वैल्यू भी फाइव सेंटीमीटर रहेगा, तो ऊपर भी सेम रहेगा नीचे भी सेम रहेगा। इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ, B one multiply by H one upon B two multiply by H one. H one H one क्यों लिख दिया बच्चों, क्योंकि दोनों का हाइट सेम, मतलब दोनों की वैल्यू सेम है। जब H one is equal to H two है मतलब हाइट दोनों सेम है, तो एच टू को हटा के मैंने एच वन लिख दिया, तो ये कैंसिल हो जाएगा इससे, तो आंसर क्या आ जाएगा, B one upon B two. B one upon B two कब आ जाएगा, इफ हाइट्स आर इक्वल। तो बच्चों क्या देखे, ये, ये तीन कंसेप्ट है जो कि आपका 1.1 सॉल्व कर देगा। पहला क्या है, area of triangle. Area of triangle का होता है half into base into height, ये फॉर्मूला है। हाफ एज इट इज है, बेस क्या होता है किसी भी ट्रायंगल का, ये पार्ट, ये पार्ट जिसपे कोई भी चीज परपेंडिकुलर हो, ये बेस हो जाएगा ट्रायंगल का जो नीचे का पार्ट है। बेस क्या होगा, बी सी, इसमें का बेस क्या हो जाएगा, क्यू आर। हाइट क्या है, जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, हाइट क्या होता है, जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, ए और डी, तो ए डी है यहाँ पे। परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, पी एस, तो यहाँ पे पी एस है। ये है, ये फॉर्मूला हो गया एरिया ऑफ ट्रायंगल, मतलब area of triangle is equal to half into base into height. लेकिन अगर रेशियो निकालना होगा किसका, दो ट्रायंगल्स का अगर बच्चों रेशियो निकालना होगा तो area of triangle ABC upon area of triangle P Q R, ये रेशियो निकाल रहा हूँ तो इसका आंसर क्या निकलता है, इसका आंसर निकलता है कि base one multiply by height one upon base two multiply by height two. Base one is represent of मतलब base of first triangle multiply by height of first triangle upon base of second triangle multiply by height of second triangle. ये मेरा क्या निकलेगा, रेशियो निकलेगा टू ट्रायंगल्स का। लेकिन इसमें भी अगर दो कंडीशन आ जाते हैं, अगर बेस इक्वल रहेगा, बेस इक्वल रहेगा तो मतलब बी वन ऊपर भी रहेगा, मतलब ये फाइव सेंटीमीटर ये भी फाइव सेंटीमीटर, अपॉन में रहेंगे तो क्या हो जाएगा, कैंसल, बचेगा क्या, सिर्फ हाइट। तो इफ बेस आर इक्वल, अगर बेस इक्वल होंगे दोनों ट्रायंगल्स के तो मेरा एरिया किससे करेस्पॉन्ड हो जाएगा, height upon height two, height one upon height two. अगर मेरा हाइट चार इक्वल होगा, हाइट चार इक्वल होगा तो जो मेरा रेशियो निकलेगा वे करेस्पॉन्ड किससे होगा, बेस से होगा। B one upon B two, B one is represent for base one and B two is represent for base of second triangle. ये इतने कंसेप्ट है बच्चों। आओ सम सॉल्व करते हैं जो दिया गया है। तो सम सॉल्व करते हैं बच्चे, अभी एक मिनट। तो तीन कंसेप्ट लगे हैं बच्चों। पहला क्या है, एरिया ऑफ ट्रायंगल लगा है। एरिया ऑफ ट्रायंगल का मतलब क्या होता है, half into base into height. Base क्या होता है, जो नीचे का पार्ट जिसपे परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, बेस वे होता है। हाइट क्या होता है, जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस एक पॉइंट से और एक लाइन तक देता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन क्या है इसका, 1.1 का practice set 1.1 का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है बच्चों, base of a triangle is 9 centimetre and height is 5 centimetre. एक ट्रायंगल है और उसका क्या है, जो कि बेस ऑफ ट्रायंगल मतलब जो उसका बेस है वह 9 सेंटीमीटर है और हाइट कितना है 5 centimetre. Base of another triangle is 10 centimetre, 10 sorry centimetre नहीं है बच्चों, उधर यूनिट नहीं दिया है। Base of another triangle is 10 and height is 6, find the ratio of areas of this triangle. मुझे ट्रायंगल का नाम भी नहीं दिया है, बस बोला गया है क्या बच्चों कि एक जो ट्रायंगल है फर्स्ट ट्रायंगल का जो हाइट है वे 9, जो बेस है वे 9 है और जो हाइट है वे कितना है 5 है। तो उसको करेंगे कैसे देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में बच्चों Geometry है, Geometry में हमेशा गिवन लिखा जाता है, टू फाइंड लिखा जाता है और सोल्यूशन लिखा जाता है। अलजेब्रा में ये सब नहीं लिखते, लेकिन Geometry में हर एक चीज लिखा जाता है, गिवन, टू फाइंड और सोल्यूशन। गिवन क्या रहता है, जो क्वेश्चन में दिया रहता है। तो पहले गिवन लिख लेंगे। गिवन क्या दिया है बच्चों, base of a triangle is 9 and height is 5। Means क्या, जो पहला ट्रायंगल है उसका क्या है, बेस नाइन, 9 यूनिट है और हाइट 5 यूनिट। तो base of first triangle, base of first triangle is 9 and height is 5. Base of first triangle is 9 and height is 5. That is, that is का मतलब ये B1 base of first triangle is equals to 9 हो जाएगा। ये H1 base of height of second triangle ये जो कि 5 हो जाएगा। H is denote for height, B is denote for base. 1 is denote for first triangle, 1 is denote for first triangle. Second क्या है इसका? Base of second, base of second triangle, base of second triangle क्या है बच्चों? बेस ऑफ सेकेंड ट्रायंगल है 10 and height is 6। Base of second triangle is 10 and height is 6। इसमें भी आ जाएगा दैट इज, दैट इज का मतलब क्या? B two is equals to 10 और H two is equals to 6। मुझे क्या निकालना है? एक मिनट, क्या निकालना है बच्चों? Ratio of areas of two triangles. तो इधर टू फाइंड लिख देंगे, ये गिवन लिखा टू फाइंड। टू फाइंड में क्या आ जाएगा? Ratio of A R E A S areas of two triangle, ratio of areas of two triangle निकालना। सोल्यूशन कैसे निकलेगा? मैं बता था दो ट्रायंगल से रेशियो कैसे निकलते हैं। दो ट्रायंगल से रेशियो उसके जो फर्स्ट ट्रायंगल के base 1 multiply by height 1 हो जाएगा upon base 2 multiply by height 2। मतलब रेशियो ऑफ एरिया इसका एक स्टेटमेंट है, वे भी लिख देते हैं। Ratio of areas of two triangle, ratio of areas of two triangle is equal, is equal to the product. Ratio of areas of two triangle is equal to the product of their base and corresponding product का मतलब होता है बच्चों मल्टीप्लाई किसका? Base and their corresponding height, उसके हाइट से।
and their corresponding heights. ये है सोल्यूशन में एक ये स्टेटमेंट आएगा, ratio of areas of two triangle is equal to the product of product of their base and their corresponding height. Area is represent by A, और first triangle is 1, second triangle is A, area of second triangle is A represent by 2 is equals to B one multiply by H one upon B two multiply by H two. कहाँ से? ये जो स्टेटमेंट है इसकी वजह से फॉर्मूला आया। बी वन क्या है? 9 है। एच वन क्या है? 5 है, अपॉन बी टू क्या है? 10 है, मल्टीप्लाई बाय एच टू क्या है? 6 है। कैंसिलेशन करो बच्चों, ये 5 1 जा, ये 5 2 जा हो जाएगा, 5 1 जा, ये 5 2 जा, और ये 3 2 जा हो जाएगा, और ये 3 3 जा हो जाएगा। आंसर क्या है? ऊपर 3 मल्टीप्लाई बाय 1 आ रहा है और नीचे 2 इंटू 2 आ रहा है, मतलब 2 इंटू 2 4। आंसर क्या आ रहा है? 3 अपॉन 4। इसका area of first triangle divide by area of second triangle, मतलब ratio of areas of two triangles का आंसर क्या है? ये आया बच्चों। सेकेंड क्वेश्चन देख लेंगे। ये फर्स्ट ट्रायंगल, फर्स्ट क्वेश्चन का सोल्यूशन था। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया था? मुझे ट्रायंगल का नाम दे दी, नहीं दिया था, बस दो ट्रायंगल के एक बेस दिया था, एक हाइट दिया था, एक बेस दिया था, एक हाइट दिया था, दोनों ट्रायंगल का मैंने ले लिया। Base of first triangle is 9 and height is 5, that is B one is equal to 9 and H one is 5। Base of second triangle is 10 and height is 6, that is B two is equal to 10 and H two is 6। Ratio of areas of two triangle मुझे टू फाइंड में करना है। सोल्यूशन क्या हो जाएगा? Ratio of areas of ratio of areas of two triangle is equal to the product of their base and their corresponding height. किससे प्रोडक्ट हो रहा है? प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, किससे? बेस से, और किससे? करस्पॉन्डिंग हाइट से होता है। तो वही है बच्चों, वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, उसका आंसर आ गया। ये फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। सेकंड क्वेश्चन का गिवन, सेकेंड क्वेश्चन क्या है बच्चों, एक डायग्राम दिया है, डायग्राम में क्या बोला गया है, in figure, in figure B C is perpendicular to A D and A D is perpendicular to A B, B C is equals to 4, A D is equals to 8, then find area of triangle A B C and area of triangle A D B. ये मुझे क्या करना है, फाइंड आउट करना है। मेरा डायग्राम कैसे हम लोग बना, बना लेते हैं, पहले मैं स्केल का यूज कर रहा हूँ। डायग्राम कभी भी बनाना तो गिवन के सामने बनाना, क्योंकि गिवन को बहुत कम स्पेस लगते हैं लिखने के लिए। ये बच्चों ये मेरा डायग्राम है कुछ इसी प्रकार। डायग्राम में क्या दिया है बच्चों कि ये जो है ये परपेंडिकुलर है, ये यहाँ पे परपेंडिकुलर है। नाम क्या दिया है ऊपर वाले सेक्शन को, ए बी सी। यहाँ पे ए दिया है, यहाँ पे बी दिया है, यहाँ पे सी दिया है और यहाँ पे डी दिया है। मुझे किसकी वैल्यू दिया है, जो बी सी है वह कितना है, बी सी 4 है और ए डी कितना है, 8 है। मुझे क्या निकालना है, एरिया निकालना है ये दोनों ट्रायंगल का। गिवन क्या दिया है, B C is perpendicular to A D and A D, sorry B C is perpendicular to A B and A D is perpendicular to A B. ये है गिवन लिख लेंगे बच्चों। गिवन में क्या आ जाएगा, ये B C perpendicular to A D है, ए बी है, ये A D perpendicular to A B है। बी सी की वैल्यू कितना है, 4, B C is equals to 4। A D कितना दिया है बच्चों, 8, ए डी कितना दिया है, 8। टू फाइंड क्या करना है मुझे, टू फाइंड क्या करना है, ratio of area of two triangle. कौन सा triangle, A B C Area of triangle A B C upon area of triangle A B D, A B D. अब बच्चों ध्यान से देखो, एक मिनट, सॉल्यूशन लिख करेंगे हम। गिवन लिखा, गिवन में इतना दिया था, टू फाइंड में क्या करना है, area of triangle A B C upon area of triangle A B D. Solution इसका क्या रहेगा, ये डायग्राम देखो बच्चों, एक ऊपर ट्रायंगल एक नीचे है, ये इसका बेस होगा, फर्स्ट ट्रायंगल का ये बेस होगा, ए बी क्या हो जाएगा मेरा बेस, हाइट इसका क्या हो जाएगा बी सी, और ये जो सेकंड ट्रायंगल है ये ए बी क्या हो जाएगा मेरा बेस हो जाएगा, और ये ए डी क्या हो जाएगा हाइट। तो देखोगे ये ऊपर वाले ट्रायंगल के लिए भी ए बी इसका बेस है, ये नीचे वाले ट्रायंगल के लिए ए बी इसका बेस है, मतलब बेस दोनों में सेम है। तो मुझे एरिया निकालना पड़ेगा, इसका ratio of area of two triangle निकालूंगा तो इसके क्या आएंगे, हाइट्स मेरे करस्पॉन्ड होंगे। तो कैसे निकालेंगे, एक लिख दें ए बी, इसमें क्या लिख देंगे, इन ट्रायंगल ए बी सी, कौन सा triangle, in triangle A B C and triangle, और कौन सा ट्रायंगल है, A B D, A B D have common base, क्या है, have common base, common base A B, have common base A B. पहले ट्रायंगल का ए बी सी एंड दूसरे ट्रायंगल का A B D have common base, common base क्या है, ए डी है। तो मुझे क्या निकालना है, area of triangle A B C upon area of triangle A B D, ये निकालना है, area of triangle A B C और area of triangle A B D. इसमें दोनों में देखोगे बेस मेरा सेम है, अगर बेस मेरा सेम रहता है तो एरिया ऑफ ट्रायंगल किससे करस्पॉन्ड होता है, हाइट से होता है। तो उसके हाइट्स क्या है, एक इसके ऊपर वाले हाइट का क्या है नाम, बी सी, तो हाइट लिखेंगे बी सी, और ये कौन सा हाइट है, ए डी, सेकेंड ट्रायंगल का। रीजन क्या देंगे, triangle having equal base, triangle having equal base. क्या है बच्चों? Equal base, triangle having equal base. BC की वैल्यू कितना दिया है? 4। एडी की वैल्यू कितना दिया है? 8। सब्स्टिट्यूट, सब्स्टिट्यूट कर देते हैं फोर बाई एट, ये वन जा कट जाएगा, ये टू जा, आंसर क्या आ जाएगा? वन बाय टू। ये किसका आंसर आ जाएगा? Area of triangle ABC divide by area of triangle ABD. ये मेरा क्या रहेगा बच्चों? आंसर रहेगा। ये मेरा क्या रहेगा बच्चों? आंसर। ये मेरा क्या रहेगा बच्चों? आंसर रहेगा। आप थर्ड सम देखते हैं, ये अगर कॉपी किए होंगे मिटा देते हैं। तो बच्चों पूरा खेल इसी का है। ये जो आपको तीन कंसेप्ट बताया नहीं कि एरिया ऑफ टू ट्रायंगल कैसे निकालते हैं, बस पूरा खेल इसी का है। हर एक क्वेश्चन में घुमा फिरा के यही चीज पूछा गया है और एक्स्ट्रा कुछ नहीं पूछे हैं। थर्ड क्वेश्चन देख लो बच्चों। थर्ड क्वेश्चन में क्या है, इन द फॉलोइंग फिगर, एक डायग्राम दिया है। In the following figure segment P S is perpendicular to segment R Q and segment Q T is perpendicular to segment P R. If R Q is 6, P S is 6 and P R is 12, then find Q T. क्या फाइंड करना है? Q T. बच्चों मैं डायग्राम बनाता हूँ स्केल से, क्योंकि थोड़ा, अ, डायग्राम अगर दिखने में अच्छा लगता है ना तो सॉल्व करने में और इजी पड़ता है, अट्रैक्टिव लगता है सॉल्व करते समय। ये थोड़ा डायग्राम बना लेता हूँ, और डायग्राम हमेशा बनाना तो गिवन के सामने बनाना। ये बच्चों डायग्राम हो गया, डायग्राम का नेमिंग कर लेते हैं। यहाँ पे क्या दिया है? 90 डिग्री, ये परपेंडिकुलर है। ये क्या दिया है? 90 डिग्री, ये भी परपेंडिकुलर है। ये नाम क्या है? P Q R S, P Q R S.
यहाँ पे नाम दिया है टी। गिवन में क्या दिया है, जो कि आर क्यू, आर और क्यू ये है सिक्स, यूनिट नहीं दिया है बच्चों इसलिए। और पी एस कितना है, पी और एस ये भी कितना है बच्चों, सिक्स है। और पी आर, पी आर का मतलब पूरा ये कि कितना है, ट्वेल्व है, यहाँ से लेके यहाँ तक। बच और कुछ दिया है नहीं, निकालना क्या है मुझे, क्यू टी निकालना है। तो उसके बाद बच्चों गिवन लिख देंगे, क्या लिख देंगे, गिवन। गिवन में क्या है, पहले ये सेगमेंट क्यू टी जो कि परपेंडिकुलर है किस पे, पी आर पे, सेगमेंट पी आर पे। दूसरा क्या है, सेगमेंट पी एस परपेंडिकुलर है किस पे, आर एस पे, सेगमेंट आर एस। अब मुझे कुछ वैल्यू दिया है, वैल्यू को लिख देंगे। आर क्यू कितना है, सिक्स है। पी एस कितना है, सिक्स है। पी आर कितना है, ट्वेल्व है। पी आर कितना है बच्चों, ट्वेल्व है। मुझे निकालना क्या है, to find, to find, to find क्या करना है, क्यू टी फाइंड आउट करना है, length of Q T find out करना है। सोल्यूशन कैसे करेंगे, अगर मैं ये ट्रायंगल का एरिया निकालता हूँ, कौन से, पी क्यू आर का अगर मैं एरिया निकालता हूँ, तो अगर ये ट्रायंगल का एरिया निकालता हूँ, अगर बेस ये पकड़ता हूँ, ये ऊपर वाला पार्ट मेरा बेस होगा, तो ये इसका क्या रहेगा, हाइट रहेगा क्यू टी। क्यू टी क्या रहेगा बच्चों, हाइट रहेगा। तो बेस मेरा ऊपर का पार्ट, ये क्यू टी मेरा हाइट रहेगा। और एक ट्रायंगल यहीं से पकड़ता हूँ, P Q R, same triangle है। अभी मैं बेस क्या ले लेता हूँ, आर क्यू ले लेता हूँ। आर क्यू जो है मेरा बेस है और इसका ये एकदम हाईएस्ट पॉइंट है, ये हाईएस्ट पॉइंट और ये बेस से कितना परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, सिक्स है। तो पी एस मेरा क्या हो जाएगा, हाइट हो जाएगा। सेम ट्रायंगल का पी क्यू आर का बच्चों, पी क्यू आर का ये अगर आर क्यू मैं बेस लेता हूं तो ये पी एस मेरा क्या हो जाएगा, हाइट, क्योंकि मैं बोला था परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होता है, हाइट होता है। तो अगर एरिया ऑफ ट्रायंगल किससे निकालूंगा, पी क्यू आर, सोल्यूशन आ जाएगा पहला।
एरिया ऑफ ट्रायंगल किसका, P Q R, area of triangle P Q R क्या होता है बच्चों, हाफ इंटू बेस। मैं area of triangle P Q R का कौन सा बेस ले रहा हूँ बच्चों, आर क्यू वाला बेस ले रहा हूँ। तो आर क्यू अगर मेरा बेस होगा तो उसके लिए हाइट क्या हो जाएगा, पी एस हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, पी एस हो जाएगा। ये क्या है, एरिया ऑफ ट्रायंगल है। क्या है बच्चों, एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो half multiply by R Q की value six multiply by P S की वैल्यू सिक्स, ये टू वन जा, ये टू थ्री जा, सिक्स इंटू थ्री एटीन, कितना हो जाएगा बच्चों, एटीन। एटीन क्या, ये एरिया है, तो एरिया किसमें लिखा जाता है, स्क्वायर। इसकी यूनिट नहीं है तो इसको यूनिट लिख देते हैं, स्क्वायर यूनिट। एटीन स्क्वायर यूनिट किसका निकल गया, area of triangle P Q R. अगर मैंने बेस क्या लिया था आर क्यू, हाइट क्या लिया था पी एस, मुझे क्या निकला, किसका एरिया निकला, इसका, ये पूरे का क्या निकल गया, एरिया निकल गया। अब बच्चों देखो, मैं यही सेम ट्रायंगल लेता हूँ पी क्यू आर। अब मैं क्या लेता हूँ, बेस ये ले लेता हूँ पी आर ऊपर वाला पार्ट, और हाइट किसको ले लेता हूँ, क्यू टी को ले लेता हूँ। ऊपर वाले पार्ट को क्या ले लेता हूँ, बेस, और ये जो परपेंडिकुलर है इससे हाइट ले लेता हूँ, तो क्या निकलेगा मेरा, सेम रहेगा, उसका भी एरिया ऑफ ट्रायंगल नाम क्या है, P Q R is equals to half multiply by base क्या ले रहा हूँ, पी आर ले रहा हूँ ऊपर वाला पार्ट, मल्टीप्लाई बाय हाइट क्या है, क्यू टी है, वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दिया हाफ मल्टीप्लाई पी आर कितना है बच्चों, twelve, multiply by Q T. Q T निकालना है, लेकिन एरिया ऑफ ट्रायंगल मैंने ऊपर निकाला है, एरिया ऑफ ट्रायंगल ऊपर निकाला था तो कितना आया बच्चों, एटीन आया। कितना आया, एटीन। तो उसको वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देता हूँ। अगर ये टू वन जा हो जाएगा और ये टू सिक्स जा हो जाएगा, क्या आ जाएगा बच्चों, eighteen is equals to six into Q T. Eighteen is equals to six into Q T. यहाँ पे देयरफॉर लगाते जाओ बच्चों, तो यहाँ पे लास्ट में एक लिख देना है area, area of triangle P Q R, ये ऐसे बना देना और ये पूरा ब्रैकेट मार देना। तो यहाँ पे क्या होगा, eighteen is equal to six into Q T हो जाएगा बच्चों। तो अगर यहाँ मल्टीप्लाई होता है तो इक्वल टू के साइड आता है तो क्या होता है बच्चों, डिवाइड। तो eighteen divide by six is equals to Q T.
अब 18 डिवाइड बाई 6 मतलब सिक्स वन जा सिक्स थ्री जा, सिक्स वन जा सिक्स थ्री जा। बच्चों थोड़ा जगह नहीं है तो मैं ये साइड लिख रहा हूँ। तो देयरफॉर ये 3 हो जाएगा, ये is equals to Q T हो जाएगा। तो बच्चों ये ध्यान रखना है, किसी भी साइड या किसी भी एंगल वेंगल किसी भी चीज़ के अगर आप वैल्यू लिखते हो ना तो लेफ्ट साइड नहीं रहता, हमेशा राइट साइड रहता है। तो देयरफॉर के बाद देयरफॉर क्यू टी को ये साइड लिख देना और 3 को वे साइड, इक्वल टू तो बीच में रहेगा, Q T is equals to 3 unit, क्योंकि इसका कोई यूनिट नहीं दिया, जिसका कुछ नहीं दिया रहता उसका भगवान रहता है, भगवान कौन यूनिट रहता है। ये हो गया। ये आपका कौन सा सम है, थर्ड सम है बच्चों, बहुत सिंपल से। इसमें क्या था कि मुझे निकालना था क्यूटी निकालना था बच्चों। और देखो अगर यही ये ट्रायंगल लिया हो पी क्यू आर, अगर इसका बेस आर क्यू लेता हूँ तो हाइट पी एस हो जाता है, जो कि फर्स्ट कंसेप्ट लगाया मैं। फिर दूसरा क्या था, अगर मैं बेस पी आर ले रहा हूँ तो हाइट इसका क्यू टी हो जा रहा है, इन एरिया तो उसी का निकल रहा है ना, एक ही ट्रायंगल का निकल रहा है ना, दोनों ट्रायंगल सेम ही है, 18 निकल गया, जिसकी वजह से मुझे क्यू टी की वैल्यू मिल गया। ये थर्ड सम बच्चों, फोर्थ सम करते हैं अभी। थोड़ा स्लो जा रहे हैं बच्चों, जिनको लगता है कि सर बहुत स्लो पढ़ा रहे हैं, वे वीडियो को टू एक्स पे देख लिया कि अरे टाइम बचाने के लिए टू एक्स या वन पॉइंट फाइव पे। तो फोर्थ सम क्या है बच्चों, एक बार बुक में रीडिंग रीड कर लिया करो, कोई भी मतलब सम सॉल्व करने से पहले और ये वीडियो देखने से पहले हर एक चीज़ अगर आप एक बार रीड कर लोगे तो आपको भी पता चलेगा कि सम में पूछा क्या है। अब जैसे कि फोर्थ वाला सम है, इसमें एक डायग्राम दिया है, बोला गया है in following figure A P is perpendicular to B C and A D is perpendicular to B C, then find area of triangle A B C raise to area of triangle B C D. इसका रेशियो निकालना है बच्चों। तो ये कैसे करेंगे मैं बता देता हूँ, एक मिनट डायग्राम बना लेते हैं, डायग्राम के बिना फील नहीं आता। और मैं डायरेक्ट बना दूं लेकिन मैं थोड़ा मतलब अच्छा नहीं दिखेगा, स्केल्स बनाता थोड़ा प्रॉपर रहता है और दिखने लायक रहता है और सॉल्व करने में थोड़ा अच्छा लगता है। ऐसे एक पैरेलल लाइन है, उसके नीचे एक पैरेलल लाइन है, दोनों क्या है, पैरेलल लाइन है। पैरेलल लाइन में एक ये भी है और एक ये साइड है बच्चों। फिर क्या किया गया है, फिर इसे ज्वाइन कर दिया गया है बच्चों, यहाँ से लेके यहाँ तक इसे ज्वाइन कर दिया गया है। और मैं बोलूँगा बच्चों जब भी डायग्राम बनाना ना स्केल का यूज़ करना तो प्रॉपर रहेगा। ये ना सोचना कि यार ये तो बुक में कर रहा हूँ, रफ बुक में कर रहा हूँ तो डायग्राम तो मैं हाथ से भी बना सकता हूँ, लेकिन अगर आप अभी से स्केल से बनाओगे तो आपको प्रैक्टिस रहेगा बोर्ड पेपर के लिए। ये परपेंडिकुलर है, नेमिंग कर लेते हैं बच्चे, इसका नाम ए है, इसका नाम बी, ये सी, ये डी, नेमिंग है ये। ये पी है जहाँ पे परपेंडिकुलर है, ए पी जो कि परपेंडिकुलर है। अब क्या दिया है, गिवन लिखते हैं पहले। गिवन में क्या है, कौन सा सम कर रहे हैं बच्चे, फोर्थ। गिवन क्या है इसका, गिवन का मतलब गिवन लिखना जरूरी है, जो भी सम कर रहे हो गिवन लिखना जरूरी है, क्योंकि पहले गिवन लिखना मतलब जो बुक में दिया है, जो क्वेश्चन में दिया है वही यहाँ पे लिखना रहता है, इसका भी हाफ मार्क्स रहता है। तो जो जहाँ दिमाग नहीं लगाना है, जो कि बुक में दिया है, जब बुक में दिया है तो दि-, बिना दिमाग लगाए उसी को लिख दो गिवन में, हाफ मार्क्स तो मिल रहा है। फिर उसके बाद सोल्यूशन पार्ट पे दिमाग लगाना रहता है कि कैसे करे। अब गिवन इसमें क्या दिया है, एपी जो है परपेंडिकुलर टू बीसी है, तो डाल दो। सेगमेंट, सेगमेंट लिखता हूँ क्योंकि दोनों साइड डॉट रहते हैं। Segment AP perpendicular to segment BC, segment AP is perpendicular to segment BC. Second क्या है, line AB is parallel to line BC, line AB is parallel to line BC. To find क्या करना है, टू फाइंड क्या करना है, दो ट्रायंगल के ratio of area of two triangle find out करना है। तो to find area of triangle ABC raise to area of triangle BCD, इसे बोला जाता है raise to area of triangle ABC and area of triangle BCD। अगर डायग्राम में देखो area of triangle ABC कहाँ है, ए यहाँ पे है, बी यहाँ पे, सी यहाँ पे। हाँ, एक, एक चीज छूट गया बच्चों ये डायग्राम में कि ये यहाँ पे ज्वाइन हुआ है।
ये यहाँ पे ज्वाइन हुआ है। अब देखो ए बी सी, ध्यान से देखो, ए बी सी, इसका बेस क्या हो जाएगा बच्चों, बी सी हो जाएगा। हाइट क्या हो जाएगा इसका, ए पी हो जाएगा। ए पी क्या हो जाएगा, हाइट। बेस क्या हो जाएगा, बी सी। दूसरा ट्रायंगल क्या है, B C D, B C D, B C D में बेस क्या हो जाएगा, बी सी। अब यहाँ से इसका हाइट क्या हो जाएगा, हाइट तो यही रहेगा ना, ए पी ही रहेगा ना, क्योंकि ये पैरेलल है। जब कोई दो लाइंस पैरेलल होते हैं, जो इसका ये साइड का हाइट रहता है वे, वे साइड का भी हाइट रहेगा। तो आ जाते हैं सोल्यूशन लिख देते हैं। क्या लिख देंगे, पहला काम क्या कर देंगे बच्चों कि ये दोनों जो ट्रायंगल है इसका जो हाइट है वो ए पी रहेगा, मतलब इक्वल रहेगा, क्योंकि दोनों क्या है, पैरेलल है। पहले ये लिख देते हैं, तो लाइन ए लाइन ये, ये बच्चों ए डी है जो कि पैरेलल है बी सी से, यहाँ पे A D is parallel to B C आ जाएगा। तो ये क्या है, line A D is parallel to line B C in triangle, कौन सा triangle, A B C and triangle B C D have, have क्या बच्चों, have equal heights, have equal height. क्यों है हैव इक्वल हाइट, क्योंकि मैंने ऊपर लिखा हूं कि लाइन एडी जो है वे पैरेलल है लाइन बीसी से, ये दोनों ट्रायंगल मेरे ये पैरेलल के बीच में आता है और वे जो पॉइंट्स जो पैरेलल के वर्टेक्स है वे ऑन द लाइन पे है, ऑन द पैरेलल लाइन पे है, जिसकी वजह से मेरे हाइट्स इक्वल है। और बेस तो समझ रहा हूँ A B C, B C base आ रहा है, B C D, B C base आ रहा है, तो उसका निकालेंगे रेशियो, क्या निकालेंगे, area of triangle A B C upon area of triangle B C D. क्या करते हैं बच्चों, base of first triangle multiply by height of first triangle. ये ए बी सी का बेस क्या है, बी सी है, हाइट क्या है, ए पी है, B C into A P divide by base of second triangle B C D, B C D का बेस क्या है, बी सी, और इसका हाइट क्या हो जाएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक हाइट जो ये ए पी होगा वही हाइट तो यहाँ पे होगा, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, क्योंकि दो पैरेलल लाइन है, पैरेलल लाइन के बीच में जो डिस्टेंस रहता है वह सेम रहता है, यहाँ पे जो वैल्यू रहेगा वहाँ पे भी वही सेम डिस्टेंस रहता है। पैरेलल लाइन का मतलब होता है दो लाइन जो कभी भी आपस में इंटरसेक्ट ना हो। यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, ए पी, तो ये सेम, ये सेम, ये सेम, ये भी सेम, आंसर आ क्या आ जाएगा वन बाय वन।
तो देयरफॉर ये area of triangle A B C upon area of triangle B C D. फिर देयरफॉर बच्चों मुझे क्या निकालना है, रेस टू निकालना है, रेस टू रेशियो। तो एरिया ऐसे पे भी छोड़ोगे, लेकिन मैं क्वेश्चन में जब डिमांड बोला है रेशियो निकालने के लिए तो निकाल देते हैं ए बी सी। ये अपॉन को जो रहता है ना ऐसे टू डॉट में लिखा जाता है, raise to, raise to area of triangle B C D, area of triangle B C D equals to क्या आ जाएगा, one raise to one, one raise to one क्या आ जाएगा बच्चों, वन रेस टू वन। ये आपका कौन सा सम हो गया, फोर्थ सम। बचा कौन सा सम बच्चों, इसमें मेरे ख्याल में लगता है एक ही सम बचा है क्या, फिफ्थ सम। बस टोटल ये एक्सरसाइज में फाइव सम थे, एक सम और बचा है, कर लेते हैं। ये देख लो बच्चों, सब सम बच्चों ऐसे इजी है, कोई दिक्कत नहीं, बस प्रैक्टिस करते जाया करो। क्योंकि मैंने भी देखा है, क्योंकि मैं भी अपने टाइम पे एग्जाम, एग्जामिनेशन हॉल में जाता हूँ, हर एक चीज़ करता हूँ, तो ईयरली का क्या मैं पढ़ता हूँ ना, वे पेपर के समय पे याद नहीं आता। जब पेपर आ जाता है उससे एक दिन पहले पढ़ना रहता है, जो करना रहता है वे पेपर के समय पे याद नहीं आता है। एक दिन, एक दिन की छुट्टी रहती है, एक दिन की छुट्टी में पूरे सात सात आठ आठ चैप्टर जो रहते हैं रिवीजन करना बहुत बड़ी बात होती है। तो डेली प्रैक्टिस करने से बच्चों क्या हो जाता है, उस दिन ना हमारे माइंड में सब, सब आंसर रहता है, बस क्या करना रहता है उस दिन सिर्फ पेज पलट के, मतलब जो अच्छे से लिख कर जो जिस पे आप किए रहते हो बस उसको पलटी करके देखना रहता है, उससे माइंड में रिवीजन होते रहता है कि ये सम इस तरीके से किया जाता है। नहीं तो आप हर एक सम अगर उस बोर्ड के समय पे करोगे ना तो बहुत टाइम लगेगा और एक दो चैप्टर मुश्किल से एक दिन में ख़त्म होगा। और कल पेपर है, पेपर में कितने सात से आठ चैप्टर आते हैं, तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो रेगुलर रिवीजन रहेगा ना बच्चों तो माइंड को भी अलर्ट, अलर्टनेस रहेगा हर एक चीज़। तो फिफ्थ क्वेश्चन ले लेते हैं बच्चों। फिफ्थ क्वेश्चन में डायग्राम दिया है और बोला गया in adjoining figure P Q is perpendicular to B C and A D is perpendicular to B C, then find following ratio. चार रेशियो निकालने के लिए दिया गया है, मैं इसमें वैल्यू वैल्यू कुछ नहीं दिया है, चार रेशियो निकालना दे, निकालने के लिए दिया गया है, बस चारों रेशियो निकालेंगे कि आ, आपको भी आता है या नहीं, वे कंफ्यूज करना चाहते हैं, लेकिन जो हमारे बच्चे रहेंगे वे कंफ्यूज कहाँ होने वाले हैं। इनको इतना अच्छा कंसेप्ट बताया हूँ तो थोड़ा मैं ट्र-, मतलब डायग्राम बना लेता हूँ बच्चों। ये डायग्राम माफ करना बच्चों, थोड़ा समय लग रहा है डायग्राम बनाते समय। Geometry में यही है बच्चों, अगर डायग्राम ना बना तो सम आपके रॉन्ग हो जाते हैं। पेपर में यहाँ कई लोग रट के लिख देते हैं, लेकिन रट के लिखना क्या सर जब डायग्राम ही नहीं है। तो ट्रायंगल का नाम क्या है बच्चों? A B C, P Q, यहाँ पे पी है, यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे डी है, जो कि ये परपेंडिकुलर है आपस में। बस नहीं, मुझे गिवन क्या दिया गया है, गिवन लिख लेता हूँ बच्चों। गिवन का मतलब होता है जो आपके क्वेश्चन में दिया रहता है वही लिखना रहता है, बिना सोचे समझे जो दिया रहता है लिख लिया करो। P Q perpendicular to B C, और क्या दिया है, A D perpendicular to B C, और कुछ नहीं दिया। टू फाइंड, टू फाइंड में टोटल कितना करना है बच्चों, चार रेशियो करना है। कितना करना है, चार। पहला रेशियो क्या है इसमें, area of triangle P Q B, area of triangle P Q B raise to upon area of triangle P B C, area of triangle किसका triangle, P B C, P B C, ये एक निकालना है। दूसरा कौन सा निकालना है, दूसरा क्या है, area of triangle P B C, area of triangle P B C upon area of triangle A B C, upon area of triangle A B C, upon area of triangle A B C. Third क्या हो जाएगा बच्चों, थर्ड क्या है, area of triangle A B C Area of triangle A B C upon area of triangle A D C, area of triangle A D C. और एक फोर्थ है, फोर्थ कौन सा है बच्चों? Area of triangle A D C, area of triangle A D C divide by area of triangle P Q C, area of triangle P Q C, ये सॉरी area of triangle P Q C. एक, एक बार फिर चेक कर लेते हैं क्या है। पहले में क्या है, area of triangle P Q B upon P B C, दूसरे में P B C upon A B C, third में A B C upon A D C, fourth में क्या है A D C upon P Q C. इसका क्या निकालना है, एरिया निकालना है। अब बच्चों जब मैं शुरू करूंगा तो बीच में रुकना ना पड़े, तो सोचता हूँ ये साइड का भी रफ कर दूँ कि क्योंकि इतने में तो होगा नहीं, ये साइड का भी रफ कर दूँ तो डायरेक्ट यहाँ से अगर ख़त्म होगा तो यहाँ पे आ जाऊँगा। जब कंसेप्ट बताने लगता हूँ बेटा उसमें बीच में अगर रुक जाता हूँ ना तो आपको भी कंफ्यूज हो जाता है। जब कोई चीज़ चलते रहता है तो उसको चलने दिया करो। कंटेंट कुछ कुछ वेस्ट समझ आ रहे हैं जो कि रफ वफ करने में जा रहे हैं बच्चों। अब ये देखो पहले क्या निकालना है, area of triangle P Q B. Solution लिख दो, सोल्यूशन लिख दो। सोल्यूशन में पहला क्या है, area of triangle P Q B, P Q B और P B C, P B C लिख देते हैं पहले। पहला क्या निकाल रहा हूँ, area of triangle P Q B, area of triangle P Q B upon area of triangle P B, ये P Q B upon P B C, P B C. अब बच्चों डायग्राम का पूरा खेल ले। डायग्राम में देखो P Q B, P Q, P Q B, ये स्मॉल वाला ट्रायंगल, और दूसरा क्या है P B C, P B C, मतलब ये पी क्यू बी और ये पी बी सी दोनों में देखोगे हाइट, जो परपेंडिकुलर हाइट है पी क्यू वे सेम है, मतलब two triangle having equal height, दोनों ट्रायंगल्स में क्या है इक्वल हाइट है, पी क्यू क्या है इक्वल हाइट है, तो उसका क्या करस्पॉन्ड होगा, बेस होगा। क्या आ जाएगा, जैसे पी क्यू बी का क्यू बी ले लूंगा और पी बी सी का बी सी ले लूंगा। क्या ले लूंगा, पी क्यू बी का क्यू बी ले लूंगा, Q B upon P B C का बी सी बेस होगा मेरा, क्योंकि इसका हाइट तो पी क्यू सेम ही है। तो इधर क्या लिख दूंगा, reason triangle ये रीजन लिखना जरूरी है। ट्रायंगल हैविंग, Geometry में हर एक चीज रीजन लिखना पड़ता है। Triangle having equal height, equal height ना ज्यादा लिख के कि एरिया करस्पॉन्ड्स टू बेसिस, ये ना लिखे, लिख देना triangle having equal height, simple में कि ट्रायंगल से इक्वल हाइट है इसलिए इसके बेस करस्पॉन्डिंग होंगे। जो चेक करने वाला रहेगा उसको इतना आइडिया रहेगा कि हाँ बस ट्रायंगल हैविंग इक्वल हाइट से इसलिए इसका आंसर ही आया। ये पहला मेरा सॉल्व हो गया। दूसरा क्या है बच्चों, दूसरा क्या है, एरिया ऑफ ट्रायंगल पीबीसी लिख देता हूं पहले, area of triangle PBC divide by area of triangle ABC, area of triangle ABC, area of triangle ABC, area of triangle PBC और एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी। अब डायग्राम का खेल है। डायग्राम में ए पीबीसी कहाँ है, पी यहाँ पे है, बी यहाँ पे, सी यहाँ पे, और ABC, A B C, P B C और ए बी सी दोनों में क्या देखोगे, ये जो बी सी वाला है, बी सी दोनों में कॉमन है, मतलब क्या है, बेस कॉमन है, तो उसका क्या हो जाएगा, करस्पॉन्डिंग टू हाइट। ये पी क्यू किसका है, पी बी सी का हाइट है, और ये ए बी सी का किस कौन हाइट है, ए डी है, तो उसमें क्या हो जाएगा, base are equal then the areas corresponds to height. तो पी बी सी का हाइट क्या है, पी क्यू है, पी क्यू लिख दूं, और ए बी सी का हाइट क्या है, ए डी है बच्चों। यहाँ पर रीजन क्या आ जाएगा, ट्रायंगल हैविंग इक्वल बेस, क्या आ जाएगा, triangle having equal base, triangle having equal base. ये सेकंड हो गया। थर्ड करना है, थर्ड क्या दिया है बच्चों, जो दिया है पहले लिख लेते हैं फिर डायग्राम पे जाते हैं। थर्ड क्या दिया है, area of triangle ABC, area of triangle ABC upon area of triangle ADC, area of triangle ADC. ये हो गया। अब डायग्राम में देखते हैं, ये ए बी सी और क्या बोले ए डी सी, दोनों में देखोगे ए बी सी और ए डी सी में ये जो हाइट ए डी है ना दोनों में आ रहा है, मतलब दोनों में क्या है, ये हाइट ए डी कॉमन है, क्योंकि ये पॉइंट है और ये बी सी बेस से कितने की हाइट है, ए डी की हाइट है। तो ए बी सी में ए डी मेरा हाइट होगा और ए डी सी ट्रायंगल में भी ए डी मेरा हाइट होगा, मतलब यहाँ पे क्या है, हाइट्स आर इक्वल, क्या है, हाइट्स आर इक्वल, तो करस्पॉन्डेंस क्या हो जाएगा सब बेस। अगर ए बी सी होगा तो बेस क्या होगा, बी सी, अगर ए डी सी होगा तो बेस क्या होगा, डी सी, तो लिख दो बेस। ए बी सी का बेस क्या है, बी सी है, तो उधर बी सी लिख दूं। और ए डी सी का बेस क्या है, डी सी। यहाँ पे क्या सेम है, मेरे हाइट सेम है, तो यहाँ पे रीजन आ जाएगा triangle having equal height, triangle having equal height बच्चों। चौथा क्या है, फोर्थ वन ये है area of triangle A D C और area of triangle P Q C, लिख लेते हैं area of triangle A D C and area of triangle P Q C, area of triangle P Q C, area of triangle A D C and area of triangle P Q C. Diagram में देखते हैं, ये ए, ये डी और ये सी, इसमें हाइट ए डी आ रहा है ना, और area of triangle P Q C, P Q C, इसमें हाइट पी क्यू आ रहा है और बेस इसमें डी सी आ रहा है, तो इसमें क्यू सी आ रहा है। इसमें कुछ भी इक्वल नहीं है, इसमें लास्ट वाले में कुछ भी इक्वल नहीं है। तो क्या होता है, जैसे फर्स्ट ट्रायंगल रहता है तो फर्स्ट ट्रायंगल का बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट करता हूँ, सेकंड ट्रायंगल रहता है तो बे-, base of second triangle multiply by height. तो ए डी सी है, ए डी सी, इसका बेस क्या हो जाएगा डी सी, हाइट क्या हो जाएगा ए डी, लिख देते हैं। बेस क्या हो जाएगा डी सी बच्चों, मल्टीप्लाई बाय हाइट क्या हो जाएगा ए डी। और P Q C, P Q C, इसमें बेस क्या हो जाएगा क्यू सी, हाइट क्या हो जाएगा P Q, Q C, Q C मेरा क्या हो जाएगा बेस बच्चों, Q C multiply by height क्या हो जाएगा पी क्यू, ये हो जाएगा। ये क्या निकाल दिया, ratio of areas of two triangle. सब में रीजन दिया हूँ, triangle having equal height, triangle having equal base, triangle having equal height. यहाँ पे भी, यहाँ पे भी रीजन, रिवीजन मतलब रीजन दे दो, क्योंकि मैं जो फर्स्ट सम करा रहा था उसमें एक रीजन दिया था, तीन चार लाइन का स्टेटमेंट कि क्या ratio of areas of two triangle, ratio of areas of two triangle is equal to the product of, product of their base and, and their corresponding height. तो इतना बड़ा स्टेटमेंट यहाँ लिखूंगा नहीं, लिख दू-, क्या सिंपल से लिख दूंगा, ratio of areas of two triangle, Ratio of areas of two triangle हो गया बच्चों, बस इसमें इतने लिख देंगे, ratio of areas of two triangle. ये रेशियो किसका, एरियाज ऑफ टू ट्रायंगल, ये प्रॉपर्टी है ratio of areas of two triangle, base 1 multiply by height 1 upon base 2 multiply by height 2। ये 1.1 आपका यहाँ पे खत्म हो गया है बच्चों। चलो बच्चों बाय। मैं आशा करता हूँ कि आप पूरा ये अच्छे से रिवीजन करो और प्रैक्टिस बहुत जरूरी है बच्चा इसमें Geometry में। चलो ओके बाय, thank you.